नमस्कार दोस्तों रिबूट विद नेचर की इस नई वीडियो में आप सब का स्वागत है आज की वीडियो में हम जानेंगे जाईयों का रामबान इलाज चलिए जाते हैं 1. मलाई और नीमबू आ सकता है काम मलाई खाने के साथ ही चेहरे के लिए काफी फायदे मंद होती है चेहरे की जाईयों से परिशान हैं तो मलाई के साथ नीमबू का इस्तेमाल करें इसके लिए ताजी मलाई में नीमबू के रस की कुछ बूंदें मिला ले और फिर इसे कुछ देर तक चेहरे पर लगा कर छोड़ दे अगर इसे कुछ दिनों तक लगातार करती हैं तो तीन से चार दिनों में आपको फर्द दिखने लगेगा दो, चेहरे की जुर्यों को खत्म करे जीरा दाल और सब्जी में तड़का लगाने के साथ ही जीरा चेहरे के लिए लाबकारी माना गया है जाईयों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए जीरे का पानी पीने से लाब मिलता है इसके लिए दो से तीन चम्मच चीरे को रोज सुबह पानी में उबाल कर इसे ठंडा कर चेहरे को धोए इससे बहुत जल्दी जाया हटने लगेंगी तीन, तुलसी के बत्तों से दूर होंगी जाया, तुलसी एक और शदियों से भरपूर पौधा है आयूर्बेद में इसका खूब इस्तेमाल किया जाता है चेहरे पर जायों को दूर करने के लिए तुलसी के पत्तों को पीस कर उसमें नीमबू मिला कर पेस्ट तयार करने और इसे चेहरे पर लगा लें इससे जाईों दूर होने लगेंगे और साथ ही डाग सकल की भी समस्या से छुटकारा मिल सकता है 4. मुलतानी मिटी और कपूर मुलतानी मिटी तो वैसे ही चेहरे के लिए लाबकारी है लेकिन जाईों को दूर करने के लिए कपूर भी काम आ सकता है चार से पांच चमच पानी में कपूर को भोलने और फिर उसे मुलतानी मिट्टी में मिला कर अच्छे से पेस्ट तैयार कर लें फिर इसमें एक चमच शहद मिला दें और प्रभावित जगवर इसे लगा लें सूखने के बाद इसे पानी से धोलें कुछ दिनों तक इसे करने से लाग मिल सकता है आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेर और सबस्क्राइब करना ना भूलें आज की वीडियो के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग डा वीडियो